फिल्म दे कश्मीर फाइल्स पर विवादत टिपपणी करने को लेकर इसराइली फिल्मकार नदाव लेपिट की आलोचना हो रही है। 28 नमबर को लेपिट ने इस फिल्म को प्रोपेगेंडा और अशलील मूवी कहा। उनके बयान का विडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हुआ। कुछ लोग उनकी बात से सहमत देखे तो कुछ काफी नाराज देखे। लेपिट के बयान पर फिल्म से जुड़े लोगों और फैंस की प्रतिक्रियाएं भी सामने आई हैं। साथी उन लोगों की प्रतिक्रियाँ भी सामने आई हैं जो इस फिल्म से जुड़े हुए हैं। बता दें लेपिट भारत के अंतराश्ट्रिये फिल्म समारोहों की जूरी के प्रमुख भी हैं। उनके बयान को लेकर फिल्म मेकर अशुख पंडित ने ट्वीट किया आई एफ एफ आई के जूरी प्रमुख के रूप में लेपिट का चैन आई एनवी मंत्राले की ओर से एक बड़ी चूक है। इसलिए मंत्राले में जो लोग इस अपराथ के लिए जिम्मेदार हैं उनके प्रमुखों को सजा मिलने जाए। फिल्स्तीन के हमदर्द से कोई क्या उमीद कर सकता है। एक अन्य ट्वीट में अशोक पंडित ने लिखा लेपिट द्वारा कश्मीर फाइल्स के लिए इस्तिमाल की गई भाषा पर मुझे कड़ी आपती है। तीन लाख कश्मीरी हिंदूों के नरसंगहार को चित्रत करने को अश्लील नहीं कहा जा सकता। मैं एक फिल्म नर्माता और एक कश्मीरी पंडित के तौर पर आतंकवाद के पेडितों के प्रती इस बेशर्म कृत की निंदा करता हूँ। एक्टर दरशन कुमार ने फिल्म में एहम रोल प्ले किया था। लैपिट की टिपपुनी का जवाब देते हुए उन्होंने एनाई से कहा लोग जो कुछ भी देखते और महसूस करते हैं उस पर हर किसी की अपनी व्यक्तिगत राय होती है। लेकिन इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता है कि दे कश्मीर फाइल्स एक ऐसी फिल्म है जिसमें कश्मीरी पंडित समुदाई की वास्तविक दुरदशा को दरशाया गया है। वो लोग अभी भी आतंकवाद की क्रूर कर्तूतों के खलाफ न्याय के लिए लड़ रहे हैं। ये फिल्म अशलीलता पर नहीं बलकि हकीकत पर आधारित है। फिल्म में बतौर अक्टर काम कर चुके अनुपम खेर ने ट्वीट में लिखा जूट का कद कितना भी उंचा क्यों ना हो सत्य के मुकाबले में हमेशा छोटा ही होता है। अनुपम खेर ने एन आई से कहा। मामले पर स्वराभासकर ने ट्वीट किया जिसका अर्थ लैपिट के बयान के समर्थन के रूप में निकाला जा रहा है। ये बात दुनिया के लिए बहुत साफ है। बता दें दिकश्मीर फाइल्स को इंडियन पैनोरामा सेक्शन के लिए चुना गया था और 22 नवंबर को इसे फिल्म फेस्टिवल में दिखाया गया था। इस पर लैपिट ने कहा दिकश्मीर फाइल्स फिल्म देखकर हम सभी डिस्टर्ब और हैरान थे। ये हमें एक प्रोपगेंडा अश्लील फिल्म की तरह लगा जो इतने प्रतुष्ठित फिल्म समारो के लिए उचत नहीं है। मैं आप लोगों के साथ इस असंतोश को खुले तोर पर साजा कर सकता हूँ क्योंकि समारो की आत्मा ही यही है कि हम यहां आलोच नाउं को स्वीकार करते हैं और उस पर चर्चा करते हैं। इस साल के शुरुवात में रिलीज हुई फिल्म दे कश्पीर फाइल्स नब्बे के दशक में कश्पीरी पंडितों पर हुए हमलों की सच्ची कहानी बताने का दावा करती है। हालांकि अपने रिलीज से ही यह फिल्म बिवादों में रही है। मैं हम गर्मा, क्यामरी के पीछे हैं आलश, आप देख रहे हैं बीलल लंटॉप